मैं सभी नवनिर्वाचित लोकसभा सदस्यों का रुदह से बहुत-बहुत अभिनन्दन करता हूँ उनको शुबकामनाय देता हूँ रक्षा मंत्री अद्रणिया राजना सिंग्जी ने भारतिय जन्नतापार्टी संसेदल के नेता, इंडिये के नेता और लोकसभा के नेता के रूप में आद्रणिया नरेंद्र मोदी जी इनका नाम प्रस्तावित किया है। मैं उसका अनुमोदन करता हूँ और विशेश रूप से पिछले दस साल में उनके नेतुरत्व में कारे करने का सोभाग्य हमको मिला। हमारा देश सुखी हो, समरुद्ध हो, संपन्ध हो, विश्व की महाशक्ती बने और समाज के सरवागिन शेत्र में उन्नतियों और विकास हो, इसके लिए कटिवद्ध होकर समर्पित भाव से उन्होंने काम किया है। और मुझे इस बात का विश्वास है, कि केवल देश में नहीं, तो पूरे विश्व में अपने कारे से उन्होंने पूरे विश्व को भी प्रभावित किया है। अभी दस साल में जो काम हुआ, वो तो एक प्रकार से शुरुवात थी, पर इसके बाद आने वाले पास साल में, हम विश्व की एक महान ताकत बनेंगे, ऐसा हम सब को दूरूर विश्वास है। मैं अपनी तरफ से अधरनिय मोदी जी को शुबकामन और शुबेच्चाय देता हूँ, और अधरनिय राजनाजी ने जो प्रस्ताव रखा है, उसका अनुमदन करता हूँ, और फिर से एक बार आप सब को धन्यवाद देता हूँ, नमस्कार।